हेलो फ्रेंड्स तो हम इस वीडियो में जानेंगे कि ATM का पिन कैसे जनरेट करते हैं तो यह SBI का ATM और हम पिन जनरेट करना सीखे हैं हलो फ्रेंड्स बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे इस चैनल पे सुपर फास्ट इस्टेडी पे मैं हूँ तरुन वर्मा तो दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि SBI का ATM का नया कार्ट का आपको पिन कैसे जनरेट करना है और पिन कैसे निकालना है ATM मसीन से आजकल पिन दो तरीके से निकाला जा रहा है या तो आप ऑल्लाइन बैंकिंग के थुरू निकाल सकते हैं पहले तो यह चीज यह सुईधा आपको दी जाती थी एक लिफाफा दिया जाता था आपको आपके ATM के साथ में जिसके अंदर में चार डिजिट छुपे रहते थे वही आपके ATM के पिन होते थे लेकिन अब यह सिस्टम चेंज हो गया है तो आइए मैं आपको बताता हूं कि कैसे फॉलो करते है इस प्रोसेस को ठीक है आपको कुछ नहीं करना ATM में जाना है सबसे पहले यह विंडो दिखेगा आपको जो विंडो यहां पर दिख रहा है इसमें देखिए सबसे नीचे में यह देखिए राइट साइड में यह पिंज जनरेशन को आपको सेलेक्ट करना है जैसे ही आप इ कुछ दिखा ओओ यूप करेंगे आपके पास एक मैसेज ऐसा मैसेज के आएगा इस मैसेज को भी आपको कंफर्म कर देना है जैसे ही आप इसको के मोबाइल में में तूरंत एक मैसेज आएगा और जो विंडो है इसका ATM का वो clar हो जाएगा मतलब जैसे स्टार्टिंग में रहता है विंडो वैसी हो जाएगा और आपके मोबाइल में जो मोबाइल आपने बैंक में दिया है ऐसा एक मैसेज आ जाएगा उसमें तो दोस्तों उसमें आपका यह दिया रहेगा यूँवर सब्सक्राइब हो जाएगा फीर आपको क्या करना है ये पहला इस्टेप आपका complete हो गया है फिर आपको क्या करना है फिर से जाना है और अपना ATM card को insert करना है मतलब ATM card आप डालेंगे जैसे ही मसीन में उसके बाद आपको option दिखाएगा banking का इस चार्टिंग में तो उसमें आपको banking को क्लिक करना है उसके बाद आपको बोलेगा कि language patch select कर लीजे तो यह ऐसा window को आएगा माँ पर जिसमें आपको यह देखे उपर में banking लिखा रहीगा तो ईतों पर में इंग्लिस लिका रहाएगा नीचे में हिंदी लिखा रहेगा तो आप इंग्लिस को को सेलेक्ट करना है इंग्लिस को सेलेक्ट करेंगे फिर आपको क्या करना है यह देखिए ऐसा एक विंड़ो खुल के आएगा इसमें लेफ्ट साइड में यहां देखिएगा नीचे से दूसरे नमबर पर pin change का option रहेगा ठीक है दोस्तों आपको इसको select करना है पिन change को जैसे ही आप पिन change को select करेंगे आपको ये window खुल के आएगा इस window में ये बोला जाएगा कि please enter your pin number तो वो pin number वो रहेगा जो आपका mobile में code आया हुआ था क्या code आया हुआ था आपका 7,4 जो भी जो आया हुआ था वो code आपको इसमें डालना है जैसे ही आप वो code डालेंगे उसके और फिर से यही window खुलेगा लेकिन उसमें ये लिखा रहेगा please enter your new pin तो वो new pin कौन सा रहेगा वो new pin आप अपने मन से select करेंगे कोई भी चार डिजिट का ठीक है दोस्तों वो आप जो select करेंगे वही आपके ATM card का pin नमबर रहेगा तो उस pin नमबर को आपको select करना है और type करना है आप एक बार type करेंगे फिर उसको confirm या ok करेंगे फिर उसके बाद बोलेगा कि please re-enter the new pin मतलब उस नए pin को आपको दो बार डालना पड़ेगा जैसे ही आप दूसरे बार डाल कि ok या फिर confirm आएगा तो confirm करेंगे तो वैसे ही आपका वो pin set हो जाएगा और display में यहां पर आ जाएगा कि your pin number has been generated successfully करके ठीक है दोस्तों तो ऐसे आपका जो है करना तो बिल्कुल भूले ही मत thank you फिर मिलूंगा आपसे कुछ अच्छा वीडियो लेके next thank you